आप देख रहे हैं दाफुल जड़ी और मैं शुर्ती सिंगर सूनु निगम पिछले कई तिनों से अपने गानों की बजाय अपने बयानों के चलते सुर्ख्यों में बने हुए हैं सिंगर कई बार हिंदी रियालिटी शोज को फेग बताते हुए इन्हें जड़ करने से इनकार कर चुके हैं अब सालों बाद सिंगर ने बेंगॉली रियालिटी शोज सूपर सिंगर 3 साइन कर लिया है इस दौरान सोनु ने बताया है कि उन्हें कंटेस्टेंस की फेग अलीफ करने का दबाव होता है, ये पहली बार नहीं है, जब सोनु निगम अपने विवादत बयानों से सुर्खियों में रहे हैं, आएए जानते हैं वो कौन कौन से बयान रहे हैं, जिन से उन्होंने खूप सुर्खिया बटोरी हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं मा काली पर विवादित बयान की। आपको बता दें कि कुछ समय पहले राधे मा के पहनावे और उनकी लाइफ स्टाइल पर सवाल उठे थे। इस पर सोनु निगम ने राधे मा के तुल ना मा काली से करते हुए कहा था कि मा काली भी छोटे कपड़े पहनती थी लेकिन कभी किसी ने उन पर सवाल खडा नहीं किया। इस बयान के बाद सोनु निगम को काफी आलोचना छेलनी पड़ी थी। आगे बात करते हैं, T-Series पर आरोपन होने लगाये थे, जी हाँ, सोनु निगम ने शुशान सिंग राधपूत के निधन के बाद T-Series को म्यूजिक इंडेस्ट्री का माफिया बताया था, सोनु ने सोशल मीडिया पर शेयर किये गए एक वीडियो में कहा था, कि वो इन्हें कोस करेंगे, विवाद बढ़ने के बाद दिव्या खोसला पती भूशन कुमार के बचाओं में आई थी, आगे बात कर लेते हैं, जब आजान पर आपत्ती उठाए गई थी, जी हाँ, सोनु निगम ने एक वीडियो जारी कर कहा था, कि आजान की आवास उनके सिर में पड़ी थी, आगे आपको बता दें, जब उन्होंने कहा था, कि वे बेटे को भारत में सिंगर नहीं बनाना चाहते, जी हाँ, सोनु की ही तरह, उनके बेटे निवान भी अच्छे सिंगर है, हाला कि सोनु ने भारत में सिंगर नहीं बनाना चाहते, क्योंकि सोनु ने कहा, कि मैं नहीं चाहता कि मेिना बेटा भारत में रहे और यहां सिंगर बने भारत में नाम कवाने वाले शोनको यह बयान काफी源ى विवाद सोनु ने ये भी कहा था कि काश मैं पाकिस्तानी सिंगर होता जी हैं आपको बता दें कि भारतिय सिंगर्स से गाना गाने के लिए पैसे लिए जाने पर आपत्ती उठाते हुए सोनु ने गम ने पाकिस्तान को बहतर बताया था उन्होंने कहा था कि हम पाकिस्तान से होते तो ज्यादा अच्छा रहता भारतिय सिंगर्स से गाने के लिए पैसे लिए जाते हैं लेकिन पाकिस्तानी सिंगर्स यहां गा सकते हैं भारत का ये बिजनेस उल्टा हो चुका है आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जब उन्होंने बाबरी मजजद पर विवादित बयान दिया था सोनो निगम ने एक टीवी इंटरव्यू के दौरान बाबरी मजजद को गिराया जाना गलत बताया था उन्होंने कहा कि बाबर ने मंदर तोड़ कर गलत किया लेकिन उसके सालों बाद दुबारा उस मज़ित को तोड़ना काफी गलत है सालों पहले किसी ने गलती की तो अब इसे दुबारा तोड़ने का क्या फायदा है आगे आपको बताएं जब फ्लाइट में गाने पर हुआ था विवाद जी हाँ सोनुनिगम जेट एर्वेस में सफर के दौरान फ्लाइट में गाना गा कर विवादों में फसे थे उन्होंने फ्लाइट में उद्गोशन प्रणाली का इस्तमाल कर गीत गया था इसके बाद क्रू मेंबर्स को निलंबित कर दिया गया था आगे बढ़ते हैं इसक्रम में आपको बता दे हैं जब करन जोहर से ट्विटर पर उनकी लड़ाई हुई थी आपको बता दे कि करन जोहर और सोनुनिगम के बीच बहुत अच्छी दोस्ती थी लेकिन फिल्ब ऐ दिल है मुश्किल में मुहम्मद रफी का मजाक उड़ने पर उने करन जोहर को ट्विटर के जरीए खूब खरी खोटी सुनाई थे इसका जवाब करन ने भी दिया था दोनों के बीच हुई शब्दों की लड़ाई के चर्चे खूब हुए थे तो आपको इन सारे विवादों को लेकर के क्या कहना है आपकी क्या राय है क्या आप इन विवादों के पक्ष में है अथ्वा नहीं आप अपने प्रतिक रिया कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईए और साथी साथ हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर झाल